तो आज मेरी इस YouTube चानल का सबसे पहला व्लॉग है और यह व्लॉग है लाटगर ट्रिप के बारे में तो आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम सुभर साथ बचे यह से निकल चुके थे और हमारी पूरी फैमिली थी मैं मेरे ममी पापा मेरे मामा मामी उनकी बेटी और उनका बेटा और मेरे चोटी मामा की बेटी और मेरे बासी की बेटी and as you can see अभी हम लाडगर में इंटर कर चुके है and वाँ की आप गरिनरी देखी सकते हो कि इतनी ज़्यादा अच्छी है and वाँ का जो पूरा नेजर ये बहुत ही रिलक्स है बहुत ही अच्छा है and अब हम होटेल में आ चुके थे and luckily हमें इतना अच्छा होटेल मिला था जहासते ये बीच का सारा नजरा दिकरा था we all were enjoying that fresh होने के बाद हम सब बीच पे गए थे sunset का नजरा देखने के लिए and वहाँ के sunset का जो नजरा होता है वो बहुत ही अच्छा होता है and next day सब उठने की बाती हमें बीच का इतना अच्छा विव देखने की लिए पहले दिन इतना सब एंजोई करने के बाद दुसरे दिन हम सुबब बोटिंग करने के लिए जा रहे थे and वहाँ पर हमने टॉलफीज भी देखी कि बोटिंग करने के बाद बारी आए थी वाटर आएड़ की तो सबसे पहले जो हमने राइड की थी उसका नाम था सोफा राइड इसमें हमें बहुत ही मज़ा आया था आज आज देन हम जिस राइड पर बैठे थे उसका नाम था बनाना राइड स्टार्टिंग में तो मुझे इस राइड पर बैठने का बहुत ही डर लग रहा था लेकिन जैसी ही राइड स्टार्ट हुई तब हम सबने बहुत एंजॉय किया बहुत मसा किया एंड स्पेशली इस राइड से रिटन आते वक्त तब तो हमने बहुत ही जादा एंजॉय किया दन हम बैठे थे जैट्स की राइड पर इसमें भी हमें बहुत मजाया था सुबह बीच पर इतना एंजॉय करने के बाद हम सब गए थे अंजर ले गनपटी बापा के फैर्शन करने के लिए मंदिर में रशन होने के बाद हमने वहां का स्पेशल थंड़ा थंड़ा कोकम शर्बट भी पिया था वहां पे हम सबका इप्याहरासा स्लो मो वीडियो मेरी दिदी ने निकाला था क्पा कई मैं भी था ओर देव्याओ वहारासा स्षाओर एज रहरासा स्पेशल था थिए लिए झाला था एए और मंदिर से वापस आने के बाद हमने माउंटिन मोटर बाइक राइड भी की और फिर से थोड़ी दर के लिए बीच पे गयते हैं डिनर के बाद हमने वापस प्रेशन मोटर भी खाई जो बहुत ही टेस्टी थे और नेक्स डे सुबह उठने के बाद हम फिर से बीच पे गये थे हम सब वापी इतना इंज़ा कर रहे थे कि किसी को भी वाँ से जाने का मनी नहीं हो रहा था अब देखी सकते हूं कि छोटी सी गुडिया कैसे पानी में इंज़ाइ करीए झाल don't be shy girl, go to bonanza, shake your body like a belly dancer Then, we all were gone to the temple of Bhagawan Parashuram Ji, which was in Burundi, which was from our hotel from 20 to 30 minutes. Bhagawan Parashuram, Bhagawan Vishnu's sixth altar. वहाँ पे ध्यान मंदिर में हम सब ने मिलके एकी स्वर में ठूह एक ग्रता के साथ ओम का जब किया, जिससे सब को रिलाक्स फिल हुआ. इसी तरा प्रकृति की सुन्दर चाका आनन लिटी हुए, हमने अपनी वापसी की यात्रा शुरू कर ली. तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे जरूर लाइक कीजी, कमेंट्स दीजी और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ जरूर शार कीजी और इसी के साथ अपने अगर नक्षित्रास मैंजिक कलेक्शन इस चैनल को सब्सक्रेब ना किया, तो जरूर सब कीजी ताइक यू